नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका VIHANSH INSTITUTE में। हम अपने कॉन्सेप्ट एंड आइडियाज वाले जो सेशन चल रहा था उसमें यूट्यूब में अगले सेशन पर आ चुके हैं, जहां पर हमको देखना है द Aranyaka. Aranyaka जो हैं, अब इनके बारे में समझने से पहले थोड़ा सा हम रिकॉल कर लें कि हमने इनसे पहले कौन-कौन सी चीजें पढ़ ली, और अगर आपने उसे मिस कर दिया है तो आप यूट्यूब में जाके प्लेलिस्ट में जाके जरूर देख सकते हो, विजिट कर सकते हो। बहुत इंपॉर्टेंट सेशंस यहाँ पर चल रहे हैं, हम रिसर्च करके ला रहे हैं, ढूंढ के ला रहे हैं चीजें, और उसी के अकॉर्डिंगली आपको क्वेश्चन आंसर्स भी प्रोवाइड करवा रहे हैं। तो Aranyaka के पहले हमने जो है Bharatvarsha के बारे में पढ़ लिया था, वेदों के बारे में पढ़ लिया था, द Vedas, साथ ही साथ Upanishads के बारे में भी पढ़ लिया था, और अब हमें देखना है Aranyaka के बारे में कि Aranyaka होते क्या हैं। सो एक इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है, इसको शुरू करते हैं हम, ठीक है। Aranyaka जो है वो क्या होते हैं? Aranyaka या फिर इसको बोला जाता है वाइल्डरनेस स्क्रिप्चर्स। वाइल्डरनेस मतलब वाइल्ड, मतलब फॉरेस्ट, ऐसे चीजें, ऐसे टेक्स्ट जो कि कहां लिखे गए हैं, फॉरेस्ट में। लेकिन ये देखने को कहां मिलते हैं? ब्रह्मणास जो है उसके लास्ट सेक्शन में। इसके बाद अगला टॉपिक हमारा ब्रह्मणास है, पहले हम Aranyaka देख रहे हैं। तो ये होते क्या हैं? वाइल्डरनेस स्क्रिप्चर्स ये कहलाते हैं। So these are the holy scriptures और अ ट्रीटीज अबाउट सेंट, अलग-अलग संतों के बारे में जो कि कहां रहे हैं, जंगलों में। वुड्स को क्या बोला जाता है? फॉरेस्ट बोला जाता है, ठीक है, अलग-अलग जंगलों में रहे हैं। The Aranyaka debates philosophy and sacrifice. Philosophy और सेक्रीफाइस के बारे में, मतलब कुछ दर्शन शास्त्र और साथ ही साथ क्या त्याग किए संतों ने उसके बारे में। In contrast to the Brahmans who merely give a methodological procedure of the rites, जो बताते हैं the Aranyaka offer a profound connotation and interpretation of the philosophy in the Vedas. Vedas में जो फिलोसफी है और साथ ही साथ इंटरप्रिटेशन उसका ये यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। Aranyaka को अगर बात, बात की जाए तो कितने ग्रुप्स में डिवाइडेड है? बहुत सारे अलग-अलग ग्रुप्स में डिवाइडेड हैं और अलग अलग नाम में डिवाइडेड हैं बेस्ड ऑन द शाखास, कैसी उनकी ब्रांचेस हैं उनके accordingly which they are related. तो इस अकॉर्डिंगली Aranyaka डिवाइडेड हैं। अब हम थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल चीजें पढ़ते हैं जो कि हमारे पेपर में आपको देखने को मिल सकती है। सो, सबसे पहले बात करें Aitareya Aranyaka is linked to the Rigvedic, जो ऋग्वेद पुस्तक है उसके शाकाल शाखा से रिलेटेड है। तैत्तिरीय Aranyaka जो है वो कृष्णा यजुर्वेद तैत्तिरीय शाखा से रिलेटेड है। तो आपको इसको लिंक करके एक चार्ट बनाते हुए चल देना। कौस्तकी Aranyaka जो है किससे रिलेटेड है? ऋग्वैदिक कौस्तकी एंड सांख्य शाखा, इससे रिलेटेड आपको देखने को मिलेगी। साथ ही साथ कथा Aranyaka किससे रिलेटेड है? It is linked to Krishna Yajurvedic Katha चरक शाखा, इससे आपको रिलेटेड देखने को ये मिलेंगे। अगर अथर्ववेद में बात की जाए so in the Atharvaveda there are no Aranyaka. याद रखना इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अथर्ववेद जो चतुर्थ वेद है उसमें किसी भी प्रकार के अरण्यक नहीं देखने को मिलते हैं। ऊपर जो हमने देखे वो ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद में, और यजुर्वेद में भी अलग-अलग कौन से, एक कृष्णा यजुर्वेद और दूसरा शुक्ल यजुर्वेद जो है हमें देखने को मिलते हैं। तो अरण्यक के बारे में अगर बात की जाए, these are divided into sub category such as Maitrayana Aranyaka, Talavakra Aranyaka और साथ ही साथ चरक अरण्यक, बृहद अरण्यक, सांख्य अरण्यक और ऐसे बहुत सारे अलग-अलग देखने को मिलेंगे। आगे बात करें इन निरुक्त, निरुक्त में क्या है, दुर्गाचार्य एड्रेसेस अरण्यक्स एज रहस्य ब्राह्मणास। ठीक है, एक निरुक्त करके जो टेक्स्ट आइडियोलॉजी है उसमें जो दुर्गाचार्य हैं जिन्होंने लिखा है उन्होंने क्या बोला, अरण्यक क्या है, रहस्य ब्राह्मणास के रूप में देखने को मिलते हैं। Since the Aranyak provide cryptic meaning to the ceremonial transactions recounted in the Brahmanas. Brahmanas में जो अलग-अलग सेरेमोनियल प्रोसेसेस हुई हैं उनका डिटेल्ड वर्जन हमको कहां प्रोवाइड होता है, अरण्यक में देखने को मिलता है। Despite the diversity of the Vedic literature, Vedic literature बहुत बड़ा है, उसकी बहुत बड़ी डाइवर्सिटी है। Aranyak maintains that there is a constant thread, एक लगातार धागा बना रहता है, सारे पॉइंट्स उस थ्रेड से मिलते हुए दिखते हैं। ऑफ द एब्सोल्यूट रियलिटी, जो सच है, जो रियलिटी है, that flows through it all, वो सब कुछ यहां पर हमें देखने को मिलता है। The Aranyak's language is more closely related to the oldest form of Sanskrit. जो पुराना फॉर्म है, खास करके कौन सी कहलाती है, वैदिक संस्कृत जो कहलाती है, वैदिक संस्कृत, उससे रिलेट कर पाते हैं हम यहां पे किसको, अरण्यक को देख पाते हैं। अरण्यक के ओरिजिन के बारे में बात करें, उद्गम कहां से हुआ, उस फिलोसफी को देखें। So the origin of the term Aranyak has been subject of several hypothesis. अलग-अलग खूब सारे हाइपोथेसिस रिसर्च हुए, उन सबसे रिलेट किया जा सकता है। According to the historic age based ashram system, जो आश्रम सिस्टम था of human life, these text were meant to be studied in a forest, जंगल में इनकी स्टडी की जाती थी, ये यहां पर देखा गया। वाइल अनदर थ्योरी क्लेम्स, एक और थ्योरी है वो ये क्लेम करती है that the name comes from these being manuals of allegorical interpretation, अलग-अलग जो सेक्रीफाइसेस हैं उनका इंटरप्रिटेशन दिया गया है, खास करके कहां पे, वनप्रस्थ आश्रम। हमें जो चार आश्रम के बारे में भी देखना है, ठीक है। पहला कौन सा होता है, ब्रह्मचर्य, दूसरा होता है कौन सा, दूसरा हमें देखने को मिलता है गृहस्थ, तीसरा हमें देखने को मिलता है जो है वानप्रस्थ, और चौथा कि इंसान अपने जीवन से हर चीजों से संन्यास ले लेता है। तो retired life, forest dwelling life, ये यहाँ पे कहलाती, खास करके ये देखने को मिलता है, ठीक है।
तो अलग-अलग जो आश्रम है वो यहाँ पे लिखे भी हुए हैं। जैसे सबसे पहला कौन सा, ब्रह्मचर्य, जो कि शुरुआती 25 साल का होता है। इंसान का जीवन हम 100 साल का मानते हैं। आजकल लाइफ जो एक्सपेक्टेंसी है वो, अ, प्री Independence कम थी, 32 साल हुआ करती थी, अभी वो 70 टच कर रही है, तो अभी हम 100 लेके चल रहे हैं फॉर एन एग्जाम्पल। तो ब्रह्मचार्य जो 25 साल का होता है, जहां पे लर्निंग फेज होता है और ग्रूमिंग इन लाइफ होता है, जो हम सीखते जाते हैं स्किल्स। अगला होता है 25 के बाद शादी हो जाती है, गृहस्थ जीवन रहता है, जहां पर बच्चे पैदा करते हैं, सारी चीजें फैमिली एस्टेब्लिश करते हैं। पच-, 26 से 50 ये काहे के लिए है, ये है मैरिज और वर्ल्डली एक्टिविटीज के लिए आपको देखने को मिलता है। अगला जो है वानप्रस्थ आश्रम, यहाँ पे मेनली 51 से 75 is for people who want to retire from the active family oblique social life. ठीक है, जो लोग अब रिटायर होना चाहते हैं अपनी फैमिली लाइफ से और रिलीजियस फिलोसॉफिकल कॉजेस को कारण देना चाहते हैं, वो वानप्रस्थ जीवन जीते हैं। और आखिरी it is called the one या फिर forest living which involves relocating to the forest. और यहीं पे जो है, यहीं पे रोल किसका आ जाता है, यहीं पे रोल आ जाता है Aranyaka. ठीक है, Aranyaka का जो रोल है वो आपको देखने को मिलता है। बाद में 75 के बाद की लाइफ जो है वो आप एक एस्थेटिक या फिर संत की तरह जी सकते हो, pondering the supernatural and pure philosophy while taking whatever is offered for survival. जैसा तैसा है उसमें जीवन चलाया जा रहा है। ये प्राइमरी स्ट्रक्चर जो चतुर्थ आश्रम का है वो देखने को हमें मिलता है। So it is primarily focused on assisting society in whatever way possible, utilizing vast expertise and knowledge collected through a, throughout a lifetime. जहां पर हमने जो जीवन में सीखा है तो 75 के बाद जो 76 से है वो हम लाइफ में दूसरे लोगों को भी क्या कर सकते हैं, सिखा सकते हैं, और अपना सर्वाइवल किस तरीके से मांग के खाकर किया जाएगा। आगे देखें Aranyaka का स्ट्रक्चर किस तरीके से होता है। So Aranyaka have a structure that is as diverse as their contents. So according to the content that was collected in an Aranyaka corpus, जहां पे बहुत सारे डेटा से इकट्ठा किया गया, certain sections have the character of samhita, अलग-अलग संहिता दी गई है कि यहाँ पे ऐसे करना है, यहाँ पे ऐसे, while others have the character of a Brahmana and yet others have to character of a sutra, और कुछ में सूत्र का कैरेक्टर देखने को मिलेगा। These texts serve as a linguistic and aesthetic bridge between the Brahmanas, Brahmanas के बीच में जो है एक ब्रिज के रूप में देखने का काम करता है, and the speculative literature, एक speculative literature that follows them, developing some of the concepts and trains of thought that are distinctive to them. जो अलग-अलग जो थॉट्स हैं, विचारधाराएं जो अलग-अलग समय में उत्पन्न होती हैं, उन सबके बारे में यहां पर बताया जाता है। So Aranyak were primarily composed for hermits, mainly जो संत होते थे उनके लिए, and peoples who lived in the wild, जो पहले इस तरीके से। लेकिन यहाँ पे मेनली फोकस किस पे किया गया है, तो मेनली फोकस है, एम्फेसिस किस पे है, मेडिटेशन, ध्यान पद्धति पे है। साथ ही साथ सेक्रीफाइसेस पे कम ध्यान है, जो मेडिटेशन है उस पे ज्यादा ध्यान है। आप सब कुछ छोड़ के आ गए हो जंगलों में और ख्याल है आज भी परिवार का कि परिवार क्या कर रहा होगा, सो उन चीजों का असर यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। In fact they are against sacrifices and many of the early ceremonies, बहुत सारी अर्ली सेरेमनीज के अगेंस्ट भी हैं। They place a strong emphasis on the moral ideals, जो आज के समय के मॉरल आइडियल्स हैं उन पे भी यहाँ पे बात की गई है। For example they serve as a link between the Brahmanas manner of work, जो कि कैसा है, कर्म मार्ग की, जैसा कर्म करते चलोगे वैसा फल मिलता चलेगा, and the Upanishads way of knowledge, जो कि कैसा है, ज्ञान मार्ग, कि हमें ज्ञान की प्राप्ति, अल्टीमेटली ज्ञान की प्राप्ति ही वेदों का अंत है, जो कि हमने प्रीवियस सेशन में पढ़ा था। ठीक है, लास्ट हम बात करते हैं आगे, मैनी Aranyaka टेक्स्ट प्रोवाइड मंत्रास, बहुत सारे मंत्र हैं, एथमोलॉजीज भाषा ज्ञान है, dialogues, tales and symbolic interpretations, but a few such as those by sage Aruna Ketu have hymns with deeper philosophical insights. तो ये हमें देखने को मिलते हैं। अब Aranyaka में कंटेंट क्या है वो देख लेते हैं, एक चर्चा जो कि नटशेल में एक चर्चा डाली गई है यहाँ पे, वो हम कर लेते हैं। सो द ऐतरेय Aranyaka, ऐतरेय Aranyaka जो है is an appendix of the to the Rig Aitareya Veda. Aitareya Veda कौन सी है? ब्राह्मणा, जो कि ऋग्वेद में देखने को मिलती है, तो ऐतरेय Aranyaka याद रखना। The Sankhyayana, Sankhyayana also known as Kaustiki Aranyaka, Kaustiki Aranyaka ये भी कहां पर है? It is a Rig Kaustiki Vedas Brahmana. ठीक है, तो ऐतरेय याद रखना, और कौस्तिकी जो कि ऋग्वेद से संबंध देखने को मिलता है। अगला कौन सा है? द तैत्तिरीय Aranyaka. तैत्तिरीय Aranyaka जो है वो किससे देखने को मिलेगी? तैत्तिरीय ब्राह्मणा, क्योंकि हमें पता है ब्राह्मणा के लास्ट में ये Aranyaka दिए रहते हैं। इन दी ब्लैक यजुर्वेद, मतलब कि Krishna Yajurveda. The fourteenth book of the Shatapatha Brahmana, the Brihad Aranyaka is solely an Aranyaka in the white Yajurveda. ठीक है, बृहद Aranyaka हमने किसमें पढ़ा था? Upanishad में भी देखा था। ठीक है, तो ये Upanishad और Aranyaka दोनों की तरह रोल यहां पे निभाती है। The only Aranyaka in the Samaveda are the first Aranyaka like the sections of Chandogya Upanishad which belongs to the Tandya Brahmana, ये देखने को मिलती हैं। ठीक है, अगला द जैमिनीय Upanishad ब्राह्मण, ये क्या है? जैमिनीय Upanishad Brahmana which is nothing more than an Aranyaka of the Samaveda Jaiminiya या फिर तालवीरा स्कूल, ये जो अलग अलग फिलोसॉफिकल स्कूल्स हैं उस पे, which contains the well known Kena और द तालवकरा Upanishad. ठीक है, इसके बारे में याद रखना। फिर अगला the Katha Aranyaka text is quite similar to the Taittiriya's text.
Only one Kashmiri birch bark manuscript has retained it although in fragments. तो ये क्या था, काफी खंडित फॉर्म में देखने को मिली थी, सही कलेक्शन यहाँ पे नहीं हो पाया था। आगे बात करेंगे द शुक्ल यजुर्वेद। शुक्ल यजुर्वेद का जो अरण्यक है, Shukla Yajurveda Aranyak is part of its Brahmana. It deals entirely with the Parvagya rite as do the Taittiriya and Katha Aranyak and is followed by the Brihad Aranyak Upanishad. तो कौन सी शुक्ल यजुर्वेद के अंदर जो अरण्यक है वो मेनली कौन सा है, उसमें जो अलग-अलग ब्राह्मणा के पार्ट देखने को मिले हैं, ठीक है, जहां पे बृहद अरण्यक और कथा अरण्यक दोनों के मिक्स मैच आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये क्या दिए हुए हैं, प्रैक्टिस सेट आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, ठीक है। प्रैक्टिस सेट में हम क्वेश्चन लगाते जाते हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन देखने को मिलेगा, What is the primary focus of the Aranyak in terms of lifestyle? जीवन के आधार पे अरण्यक का क्या देखने को मिलता है तात्पर्य? तो urban living, forest dwelling, agricultural practices या फिर नोमेडिक लाइफस्टाइल, कौन सा कल्चर यहां पर देखने को मिलता है? चलिए, तो इसमें क्या हो जाएगा, अरण्यक जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, forest dwelling, option number B यहां पे सही हो जाएगा। According to the ashram system, ashram system के accordingly during which stage of life are Aranyaks meant to be studied? Aranyak कब पढ़ने जाने चाहिए, तो वो क्या हो जाएगा, वनप्रस्थ, वनप्रस्थ आश्रम के दौरान इसको पढ़ा जाना चाहिए। What do you mean by the term Aranyak signify in the context of Aranyaks? इसमें Aranyaka का मतलब क्या होता है? सो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा, वाइल्डरनेस स्क्रिप्चर्स यहां पर हमें देखने को मिलेंगे। अगला देखें, which Vedic text does the Aitareya Aranyak serve as an appendix to? Aitareya Aranyak जो है कौन से वैदिक टेक्स्ट, ऋग संहिता, ऋग्वेद ब्राह्मणा, सामवेद संहिता या अथर्ववेद ब्राह्मणा, कौन से में देखने को मिलेगा आपको ये? ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऋग्वेद ब्राह्मणा, इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला, in the context of the Aranyaks what is the significance of the term Rahasya Brahmanas? रहस्य ब्राह्मणा जो है इसका टर्म का मतलब क्या है? Ritualistic scriptures, philosophical scriptures, secret और cryptic meanings to सेरिमोनियल ट्रांजैक्शंस या फिर हिस्टोरिक स्क्रिप्चर्स आपको किस रूप में ये देखने को मिलेगा। तो जैसा कि हमने पढ़ा था कि सीक्रेट या फिर क्रिप्टिक जो कोडेड चीजें होती हैं और उसको सेरिमोनियल ट्रांजैक्शन अलग-अलग सेरिमोनी के फॉर्म में बताया जाना कहलाता है। During which age does the Vanaprastha age occur in the ashram system? तो हमने इसके बारे में पता, पढ़ा था कि इक्यावन से पचहत्तर, 51 टू 75 इसका एज ब्रैकेट हमें देखने को मिलता है। Which Vedic text does the Sankhyayana या फिर जिसको कौस्तिकी Aranyaka भी बोला जाता है वो किससे बिलोंग करता है? सामवेद से, यजुर्वेद से, अथर्ववेद से या ऋग्वेद से? तो हमने पढ़ा कि अथर्ववेद से तो कोई नहीं देखने वाला है, अथर्ववेद से कोई भी चीज आपको यहां देखने को नहीं मिल रही है। तो अल्टीमेटली ये किससे हो जाएगा? तो हमें ये सांख्याना ही वापस से किसमें मिलता है? ऋग्वेद में देखने को मिलता है। अगला, what does the Aranyaks primarily emphasize in contrast to the Brahmanas? Brahmanas के साथ मिलके Aranyaka क्या हमें यहाँ पे दर्शाते हैं, ये बात हमें बतानी है कि वो क्या अल्टीमेटली दर्शा रहे होते हैं। ठीक है, तो अल्टीमेटली ये क्या दर्शा रहे होते हैं? The moral ideals and meditation. जितना मेडिटेशन करोगे, क्योंकि कई बार हम कंफ्यूज हो सकते हैं कि सेक्रीफाइस भी है क्या, ठीक, तो सेक्रीफाइस से कंफ्यूज मत होना, ये जो ऑप्शन दिया हुआ है इससे कंफ्यूज मत होना, क्योंकि मेडिटेशन ज्यादा इंपॉर्टेंट है रेदर देन हमारा सेक्रीफाइस। ठीक है, चलो आगे बढ़ेंगे। What is the common thread that the Aranyaks maintain despite the diversity of the Vedic literature? मैंने बताया था कि एक लाइन हमने बनाई और सब क्या है उसमें कॉमन उसकी आइडेंटिटी आपको देखने को मिलती है। तो क्या है? Ritual practice, moral ideals, absolute reality या फिर नोमेडिक लाइफस्टाइल। आपको क्या देखने को मिलेगा? तो एब्सोल्यूट रियलिटी जो है वो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वो यहाँ पे ट्रुथ के रूप में आपको देखने को मिलेगा कि सब कुछ जो रियल रियलिटी होने वाली है वो सब हमें बताया जाना चाहिए। Which Upanishad is considered as an Aranyak of the Samaveda, Jaimini और तालवीर स्कूल? कौन सा हो जाएगा? Option number A Chandogya school देखने को मिलेगा, या फिर केन Upanishad, या फिर बृहद Aranyaka, या फिर कथा Upanishad के रूप में देखने को मिलेगा। एक बार कंफर्मेशन ले लेते हैं, क्या हो जाएगा इसका? इसका हो जाएगा केन Upanishad हमको देखने को मिलेगा। ठीक है, याद रखिएगा, ऐसे सवाल बिल्कुल देखने को मिल सकते हैं आपको। What is the primary language of the Aranyaka? तो Aranyaka की प्राइमरी लैंग्वेज क्या है? पुरानी वाली वैदिक संस्कृत के रूप में आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, अगला, what is the significance of the term absolute reality in the context of Aranyak? Aranyak के कॉन्टेक्स्ट में जो एब्सोल्यूट रियलिटी है उस पर आपको क्या चीज देखने को मिलती है? क्या एक स्पेसिफिक डीटी है? तो नहीं, ऐसा नहीं होने वाला। क्या एक कंसिस्टेंट थीम है थ्रू द vedic literature? क्या एक थीम बन रही है कंसिस्टेंट?
या फिर एक फिलोसॉफिकल टर्म है, या फिर नोमेडिक लाइफ प्रिंसिपल है। ठीक है, तो ये भी सही हो सकता था, लेकिन अगर इससे ज्यादा सही देखना है तो ये consistent theme throughout the Vedic literature ये हमें देखने को मिलेगा। Which Aranyaka is linked to the Krishna Yajurvedic Taittiriya शाखा? तैत्तिरीय शाखा से कौन सा रिलेटेड है? खास करके कृष्ण यजुर्वेद मतलब ब्लैक यजुर्वेद से कौन सा रिलेटेड है? तो इसका कौन सा हो जाएगा? तैत्तिरीय से ही आप मिला सकते हो, तैत्तिरीय ARANYAKA देखने को मिलेगा। What role do Aranyak play in the ashram system of human system? Teaching and grooming, या फिर marriage and worldly activities, religious and philosophical pursuits, या फिर aesthetic pondering. So option number D हमें यहां पे देखने को मिलेगा, एस्थेटिक पॉन्डरिंग के रूप में, एस्थेटिक पॉन्डरिंग या फिर रिलीजियस एंड फिलोसॉफिकल परस्यूट्स, ये दोनों ऑप्शन में से uh, दोनों ही करेक्ट हो सकते हैं। ठीक है, लेकिन पॉन्डरिंग वर्ड अगर गलत हो जाए तो option number C religious and philosophical pursuits ये आपको सही देखने को मिलेगा। Which scriptural categories do the Durgacharya address Aranyaka in the Nirukta? Durgacharya ने किसके बारे में बताया था? रिचुअलिस्टिक ब्राह्मणास या फिर फिलोसॉफिकल upanishads या फिर सीक्रेट और cryptic meaning to the ceremonial transaction या फिर हिस्टोरिक स्क्रिप्चर्स। तो इसका सही हो जाएगा सीक्रेट और cryptic meaning to the ceremonial transactions. आप आंसर्स यहां से भी देख सकते हैं, अगर मेरे द्वारा कोई इसे गलत हो गए हो, ठीक है, तो उनको करेक्शन कर लीजिएगा। ठीक, चलो, सो यहां पे हमारा जो आज का सेशन था वो किसके ऊपर बेस्ड था? ARANYAKA के ऊपर बेस्ड था, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट था। नेक्स्ट सेशन में हम मिलेंगे जहां पर हम ब्राह्मणास के बारे में चर्चा करेंगे। वीडियोस कैसे लग रहे हैं आप हमें जरूर बताया कीजिए, लाइक कर दिया कीजिए, शेयर कर दिया कीजिए, साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स को भी ज्यादा से ज्यादा बताएं। नए सिलेबस में जो चेंजेस है वो हम आप तक पूरे पहुंचा रहे हैं और कैसे उनका सॉल्यूशन हो सकता है ये भी हम आपको अपने टेक की मदद से प्रोवाइड करवा रहे हैं। सो सेशन आपने एंजॉय करा होगा, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।